जय श्री राम। आज हम बात करेंगे बृहस्पति के राशि परिवर्तन के बारे में कि यह राशि परिवर्तन Meen राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है। आपका बोलता नाम Meen राशि के आधार पर है, आपका चंद्रमा 12 नंबर की राशि में बैठा हुआ है, तो यह वीडियो आपको बहुत हेल्प करने वाला है। Meen राशि जो कि अपने आप में एक भावनात्मक राशि भी है और उसके लॉर्ड भी बृहस्पति हैं। यहाँ पर बृहस्पति राशि और दशम दोनों का अधिकार लिए हुए हैं, यानी आपके मान सम्मान, आपके कर्म, आपके कार्यक्षेत्र को बनाने वाला जो प्लेनेट है वो बृहस्पति ही है। ये बृहस्पति आपकी राशि से अब तक द्वादश में ट्रांजिट कर रहे हैं। आने वाले 14 सितंबर को ये ग्रह वक्री होते हुए एकादश भाव में आएंगे। 14 सितंबर से लेकर लगभग 20 नवंबर तक इस ग्रह की यात्रा इसी घर में रहने वाली है, जिसको हम कहेंगे कि एक नीच और वक्री ग्रह शनि की राशि में चल रहे होंगे, जिसमें शनिदेव स्वयं ही विराजमान हैं। जहां शनिदेव इनको सपोर्ट करेंगे क्योंकि घर का मालिक घर में है। जब किसी घर के अंदर घर का मालिक विराजमान हो, यानी मकान मालिक घर के अंदर मौजूद है, उसके अंदर बाहर का कोई भी व्यक्ति आता है तो वो व्यक्ति मजबूत तो पहले से बैठा है, लेकिन उसको थोड़ी बहुत चिंता उसी से होती है जो वो बाहर से अंदर आ रहा होता है। अब वो बाहर से जो अंदर आ रहा है वो एक शुभ ग्रह है, यानी वो शुभ ग्रह खुद उस घर में आके मजबूत महसूस करेगा कि यार इस घर का जो मालिक है एक अच्छा खासा आदमी है, स्वयं राशि का होकर अपनी राशि में बैठा। तो पहली अच्छी बात कि एक बारहवें घर से प्लेनेट का ट्रांजिट होते हुए इलेवेंथ में आ रहा है। बारहवां एक्सपेंडिचर, लॉस, व्यय, आपकी अधिक मेहनत को दर्शाने वाला, बहुत अधिक प्रयास करा के कम लाभ देने के लिए जाना जाता है। कहाँ आ रहा है ये प्लेनेट? एकादश में। कहाँ से? ये राशि से ग्यारहवा है। राशि से ग्यारहवें में गया हुआ कोई भी प्लेनेट लाभ अवश्य देता है। वहां पे लाभ का मालिक शनि पहले से बैठा है और श-, और बृहस्पति उसको और सपोर्ट देने के लिए आ गए। इसका मतलब है सोर्स ऑफ इनकम बढ़ाने के लिए तैयार है प्लेनेट, आपको फायदा देने के लिए तैयार है प्लेनेट। शनि और बृहस्पति दोनों का आशीर्वाद है एकादश में, इसलिए मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम पैदा कर सकता है, आपको अधिक पैसे दिला सकता है। आप जिस लाभ, जिस लाभ के लिए लंबे समय से प्रयास कर रहे हैं उस लाभ को दिला सकता है ये प्लेनेट। क्योंकि ये दोनों प्लेनेट वक्री होंगे, इसलिए अचानक से कोई बड़ा ऑफर भी आपको मिल सकता है। प्रमोशन रुका हुआ है तो प्रमोशन दिलाएगा, नौकरी नहीं मिल रही है तो नौकरी नहीं दिलाएगा, व्यापारिक वृद्धि नहीं हो रही है तो व्यापार में इन दिनों पैसा अच्छा आने की उम्मीद बनेगी।
क्योंकि शनि और बृहस्पति का दोहरा ट्रांजिट एकादश भाव को एक्टिवेट करता है। मान सम्मान में वृद्धि होगी, कुछ सामाजिक सम्मान मिलने की संभावनाएं बढ़ेंगी, लोगों के बीच में आप जाने जाएंगे। वहीं ये बृहस्पति टेंथ लॉर्ड भी है। कर्म में वृद्धि, कर्म से धन, कर्म से लाभ, क्योंकि कर्म का मालिक लाभ स्थान में है। आप अपनी वे ऑफ टॉकिंग से पैसा कमा रहे हैं, आप अपने अच्छे बोलचाल, अच्छे व्यवहार से पैसा कमा रहे हैं, तो उस लिहाज से भी ये कॉम्बिनेशन अच्छा है, क्योंकि जहाँ का स्वामित्व है वहाँ से भी प्लेनेट अच्छा, जहाँ चल रहा था उससे और अच्छे भाव में आ गया। साथ ही साथ बृहस्पति शनि का पंचम भाव पर ट्रांजिट का मतलब एजुकेशनली बेटर है, लव रिलेशन के लिए बेटर है, लाइफ के अंदर कुछ बेहतर क्रिएटिव होने के लिए तैयार है, संतान प्राप्ति के लिए अच्छा योग है, संतान से सुख सहयोग मिलना, या कभी-कभी ऐसी स्थितियों में संतान का रिश्ता ना हो रहा हो तो रिश्ता पक्का होने की भी उम्मीद इस दौरान बहुत ज़्यादा हो जाती है। यानी ये गोचर ओवरऑल सभी तरीके से बेटर है, क्योंकि बृहस्पति यहाँ से बैठकर सप्तम भाव को भी दृष्टि दे रहे होंगे। इसका मतलब है शादी अगर नहीं हो रही है तो शादी कराने में ये प्लेनेट सक्षम है। बहुत सारा एक ही प्लेनेट ने देने का यहाँ विचार बनाया हुआ है कि शनि भी तैयार, बृहस्पति उसका और सहयोग करने के लिए आ गए, राशि के मालिक भी हो गए, कर्म के मालिक भी हो गई, दृष्टि भी अच्छे अच्छे भावों पर है। तो कुल मिलाकर ये ट्रांजिट आपके लिए बेटर ही है। अगर आपको बृहस्पति की महादशा अंतर या प्रत्यंतर चल रही है तो ये आपके लिए और ज़्यादा बेटर कॉम्बिनेशन हो गया, क्योंकि लाभ के अवसर तो मिलेंगे ही, दशा भी बेहतर हो गई तो आपके लिए और बेटर है। अदरवाइज अगर दशा अच्छी नहीं है तो तीस फीसदी के गोचर के परिणाम आपको हंड्रेड परसेंट मिलेंगे ही मिलेंगे। तो ये था मेरा आज का विषय कि बृहस्पति का ये ट्रांजिट आपके लिए कैसा है, ये पैंसठ से सत्तर दिन आपके जीवन में कैसे होंगे। भले ही बृहस्पति नीच और वक्री होंगे, लेकिन इस इन शब्दों से घबराना नहीं है। प्लेनेट देखो, पोजीशन देखो, कहाँ है, कहाँ जा रहा है, उससे रिजल्ट आपको मिलेगा। तो ये था मेरा आज का विषय। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं। तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।